Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone और NET SET special batch 2023 में आप सभी का स्वागत है। चल रही हैं classes mathematical science optional paper number two, जो कि NET के लिए, स्लेट के लिए, जैम के लिए और कई सारे यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशंस के लिए जो है इम्पॉर्टेंट हुआ करता है। ओके, तो देखिए अब जो है हम आगे पढ़ेंगे, क्या सीन है देखते हैं आगे का। तो क्या चल रहा है, इंट्रोडक्शन ऑफ set theory चल रहा है और हमारी जो लेक्चर नंबर टू आज यहाँ पे हम कंटिन्यू करने वाले हैं। लेक्चर नंबर टू टू हम यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे। सो ओके फ्रेंड्स, चलिए थोड़ा सा एक क्विक रिव्यू लेते हैं कि हमने अभी तक की क्लासेस में क्या क्या पढ़ा है। हम एक क्विक रिव्यू ले लेते हैं पूरा पूरा। तो आ, मैंने लेक्चर वन, ये जैसे कि आज लेक्चर टू मैं यहाँ पर आपके लिए लेकर के आया हूँ। इसके पहले हमने लेक्चर वन पढ़ा था और लेक्चर वन में जो जो टॉपिक मैंने कंप्लीट करे हैं मैं आपको बता देता हूँ। देखिए लेक्चर वन में हमने क्या क्या कंप्लीट कर लिया है। तो लेक्चर वन में हमने Elementary set theory, ये तो टॉपिक है, ये स्टार्ट किया है। इसमें हमने आपको finite set पढ़ा दिया, इसमें हमने आपको कम काउंटेबल सेट पढ़ा दिया और इसमें हमने आपको अनकाउंटेबल सेट पढ़ा दिया। अब जो है क्लास नंबर सेकेंड जो है, ये क्लास नंबर वन का मैटर था। ये जो है यहाँ से यहाँ तक क्लास नंबर वन का मैटर था, यहाँ से ही क्लास सेकेंड स्टार्ट होगी। तो real number system as a complete order field, ये हम पढ़ने जा रहे हैं, बट देख लीजिए एक बार थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। पिछले बार हमने लास्ट क्लास में बेसिक्स लिए, जिसमें हमने देखा कि टाइप्स ऑफ कलेक्शन कितने होते हैं, well defined, not well defined, okay. और एकदम फिक्स होना चाहिए, आपके मन में किसी प्रकार का संशय नहीं होना चाहिए किसी कलेक्शन को लेके। अगर वो संशय है तो वो कलेक्शन सेट नहीं होगा, ओके। तो आपने देखे थे कुछ example in representation of set मैंने बताया दो फॉर्म में, रोस्टर फॉर्म, लिस्ट फॉर्म कहते हैं, और दूसरा सेट बिल्डर फॉर्म भी आपने देख लिया। देन उसके बाद मैंने बताया था कि Russell's paradox, जो कि इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और Russell's paradox क्या है कि no set belongs to itself, मतलब दुनिया का कोई भी सेट जो है खुद को बिलोंग नहीं कर सकता, मतलब कोई सेट खुद एज अ एलिमेंट उस सेट के लिए यूज नहीं हो सकता है, ओके। और मैंने बताया था कि every set is the subset of itself. तो दो प्रकार के सेट होते हैं, एक होता है प्रॉपर सेट और एक होता है equal equal subset, okay, proper subset and equal subset. तो प्रॉपर Subset में मिनिमम एक एलिमेंट जो होता है वो uh, जो होता है प्रॉपर Subset ऐसा Subset होता है जिसमें कि सारे के सारे एलिमेंट गिवन सेट के ना आए, कम से कम एक एलिमेंट कम हो या कोई, है ना, कम से कम एक एलिमेंट कम आए, तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्रॉपर सेट, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा थोड़ी सी, जो मैं ला, लास्ट बार आपको बात नहीं बता पाया, उसका टॉपिक है इक्वल इक्वल सेट, ओके। तो टॉपिक का नाम यहाँ पे नोट कर लीजिए, टॉपिक का नाम मैं आपको बता रहा हूँ इक्वल सेट, Equal set. तो भाई इक्वल सेट क्या होता है? देखिए इक्वल सेट क्या हुआ करता है, इक्वल सेट का मतलब होता है if A is the subset of B and B is the subset of A, if A is the subset of B and B is the subset of A, मतलब ए जो है बी का Subset है और बी ए का Subset है, देन क्या होगा दोस्तों, then A equals to B. तो ए और बी क्या होंगे, इक्वल होंगे। ओके, तो अगर ए बी का Subset है और बी ए का Subset है तो ये कंडीशन होती है किसकी, इक्वल सेट की, ठीक है ना। तो ये इक्वल सेट की कंडीशन है, ये मैंने लास्ट क्लास में आपको बताई नहीं थी। देन इसके बाद Empty set अपन ने पढ़ लिया था, और empty set is a well defined होता है, तो भाई साहब ये एक finite set होता है। कैसा होता है ये, finite set. So empty set is a example of finite set भी होता है, मैंने बताया भी था कि Empty set जो हुआ करता है वो finite set होता है। Okay, and number of cardinal number of element in N element N phi कह लीजिए, या आप इसको जो है आप इसे, अ, एन फाई कह लीजिए। सो एन फाई इक्वल्स टू कितना हो गया, zero. Number of element in a, uh, empty set equals to zero. Done. Then इनके बाद Subset को हमने डिटेल में देख लिया था। Subset दो टाइप के होते हैं, एक होता है प्रॉपर Subset, एक होता है इक्वल Subset. ओके, तो प्रॉपर Subset भी आपने देखा था, प्रॉपर Subset ही आपके सामने जो लिखा है that is called proper subset. और इक्वल Subset के लिए मैंने नोटेशन बताया था कि इक्वल Subset के लिए इक्वल नंबर ऑफ एलिमेंट भी हो सकते हैं। तो इक्वल Subset मैंने क्या कहा था, A is equal subset of B, A is equal subset of B. मैंने आपको Subset बताया, मैंने आपको सुपरसेट बताया, ठीक है। देन प्रॉपर Subset को डिटेल में पढ़ लिया हमने कि कभी भी प्रॉपर Subset में ए और बी इक्वल नहीं हो सकते हैं, बट इक्वल Subset में हो सकते हैं। देन अपन ने finite set और infinite set पढ़े, देन power set पढ़ा। Okay, so what is power set? A family of और a set consisting of all subsets of a set is called power set. मतलब power set के अंदर सारे के सारे Subset हुआ करते हैं। ओके, तो यहाँ पे मिसिंग हो गया है, वन कॉमा थ्री होगा, लिखना मिस हो गया था, अब लिख दिया मैंने। सो वन कॉमा थ्री ये हो गए। Number of element equals to two to the power n. Okay, number of element in a power set equals to two to the power n. अब देखिए, अ, आपका बेसिक आई बिलीव मैं ये मान के चल रहा हूँ कि जो, उम, काफ़ी सारी चीज़ें आप जो है इंटर लेवल में पढ़ करके आए हैं वो चीज़ें आपकी क्लियर होंगी, और उन बेसिक्स को लेकर के मैं थोड़ा सा यहाँ पे एक बार प्रॉपर्टीज़ जो होती हैं उनको यहाँ पे मैं एक बार फिर से समराइज़ करूँगा। तो यहाँ पर मैं क्या बताने जा रहा हूँ आपको, यहाँ पे मैं बताने जा रहा हूँ प्रॉपर्टीज़ ऑफ सेट्स, ठीक है ना। सेट्स की प्रॉपर्टीज़ जो कि इंपॉर्टेंट है, आप इनको ध्यान में रखिएगा, ये जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं ये इंपॉर्टेंट हुआ करती हैं। तो चलिए देखिए प्रॉपर्टीज़ ऑफ सेट्स की हम बात कर लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हैं। अ, कैसे, जैसे पहली प्रॉपर्टी मैं आपको बताता हूँ कि फर्स्ट इस प्रॉपर्टी है कि A union B equals to B union A. Okay, commutative rule होता है। Then A intersection B equals to B intersection A, second property, ठीक है ना। थर्ड प्रॉपर्टी देखिए, थर्ड प्रॉपर्टी है A Intersection B union C, इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं एसोसिएटिव लॉ। एसोसिएटिव लॉ तो ये प्रॉपर्टी काम की है आपके, अभी आगे यूज होगी। A intersection B union C is equal to हो जाएगा A intersection B union C. ऊपर के दोनों क्या थे? ऊपर की दोनों प्रॉपर्टी थी कम्यूटेटिव, ओके, जिसे आप बोलते हैं क्रम विनिमय नियम हिंदी में, और इसे बोलते हैं साहचर्य नियम। A intersection B union C equal to A intersection B, okay, और कितना हो जाएगा? A intersection B union C equals to, आपने पहले इन दोनों को साथ में ले लिया और इसको बाहर कर दिया है, ठीक है ना, ये हो गई। देन देखिए अगली प्रॉपर्टी देखिए, अगर आप डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, अगली प्रॉपर्टी का नाम है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, ठीक है ना, डिस्ट्रीब्यूशन सीखेंगे इसमें, ब्यूटिव लॉ। तो क्या है भाई डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ? डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ की प्रॉपर्टी क्या कहती है? डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ की प्रॉपर्टी ये कहती है कि A union B intersection C, okay, तो ये क्या हो जाएगा? ए का यूनियन जो है बी इंटरसेक्शन सी, इस ब्रैकेट के अंदर खोलना है, so it will be A union B intersection A union C. ये प्रॉपर्टी बहुत काम की है, याद रखिएगा, ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है। इसका उल्टा भी देख लो आप, अगर आप कह दोगे A intersection B union C, तो ये भी अप्लाई होती, क्या हो जाएगा? A intersection B union A intersection C, ठीक है ना। तो इंटरसेक्शन ऑपरेशन जो है डिस्ट्रीब्यूट हो गया किसके ऊपर में? यूनियन के ऊपर में। और देखिए बहुत बढ़िया बढ़िया प्रॉपर्टीज होती हैं। तो एक और प्रॉपर्टी मैं देता हूँ जिसको डिमॉर्गन्स लॉ बोलते हैं हम लोग। क्या बोलते हैं? De Morgan's law, De Morgan's law, ठीक है। ये प्रॉपर्टी क्या होती है? ये कहती है ए इंटरसेक्शन बी का बार, ए इंटरसेक्शन बी का बार, या इसको कॉम्प्लीमेंट डैश भी लगाते हैं कहीं कहीं पर, ए इंटरसेक्शन बी का complement equal to A bar union B bar, A bar union B bar, ठीक है ना। ए इंटरसेक्शन बी का bar is equal to A bar union B bar, and A union B का कॉम्प्लीमेंट कह लो या डैश लगा लो, कुछ भी कह लो, यहाँ पे आप इसको ये भी लिख सकते हो A dash union B dash, ठीक है ना। इधर पे क्या हो जाएगा, ये देखिए ये हो जाएगा A dash intersection B dash, ये इसी को लिख सकते हो A bar intersection B bar, ठीक है ना। बार तो आप जानते हो ना, complement of a set. A bar क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट। ए बार मैं आपके लिए बता देता हूँ यदि आप लोग भूल गए हो। So what is A bar? A bar is called complement of set A, complement of set A. किसी set ए का कॉम्प्लीमेंट मतलब उसके ना होने की परिस्थितियां। वेन डायग्राम में देखिए यूनिवर्सल सेट चलेगा यहाँ पे, और ये अपने पास में set ए है, तो ये ए का होना है, तो इसके जो बाहर की परिस्थितियां हैं ओके, तो वो क्या कहलाएगा, ए बार। उसके बाहर की जो परिस्थितियाँ हैं उसे हम क्या बोलेंगे, ए बार। तो अंदर ए है और बाहर क्या है, ए बार है। Yes, so that's called complement of set A. ठीक है, ये हो गई। और देखते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट सी चीज़ें। देखिए क्या है, A minus B intersection C, A minus B intersection C. तो इसकी जो थ्योरी है ये थोड़ा सा आपको याद रखनी पड़ेगी। ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा A minus B intersection A minus C, है ना मजे की बात, A minus B intersection A minus C. तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं देखो आप, ये हो जाता है ए का होना और बी इंटरसेक्शन सी का ना होना। तो आप इसको लिख सकते हो A intersection B intersection C का कॉम्प्लीमेंट। किसी चीज़ को माइनस करना मतलब उस चीज़ का ना होना। अब आप इसको ओपन कर दो तो ये हो जाएगा ए इंटरसेक्शन, ये हो जाएगा बी बार, ओके। देन ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा यूनियन, ओके, और ये क्या हो जाएगा सी बार, सी बार, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम्म, अब इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं तो ये कैसे हो जाएगा, देखिए ये हो जाएगा A intersection B bar, A intersection B bar union A intersection C bar, ठीक है ना, ए इंटरसेक्शन सी बार। तो कंडीशन क्या बनेगी यहाँ पे, यहाँ पे कंडीशन बनेगी ए इंटरसेक्शन बी बार को मैं क्या लिख सकता हूँ, A minus B union A minus C. तो I feel यहाँ पर मैंने प्रॉपर्टी गलत लिख दी थी, A minus B intersection C, तो A minus B intersection C जो होगा वो हो जाएगा कितना, यहाँ पे यूनियन आएगा, ओके, यहाँ पे क्या आएगा, यूनियन आएगा। तो इसको सही कर लीजिए, मैंने मिस्टेक कर दी थी। चलिए देखिए नेक्स्ट अगली प्रॉपर्टी है A minus B intersection C, A minus B intersection C. तो इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, इसको मैं लिखूंगा, कैसे सॉल्व करूंगा, इसको मैं लिखूंगा A intersection B bar intersection B bar intersection C intersection C. अब चलिए इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए तो इंटरसेक्शन खुलेगा, तो क्या हो जाएगा A intersection C, A intersection C, okay. और फिर इसके बाद पहला देखिए ए इंटरसेक्शन क्या हो जाएगा, ये B dash intersection C, okay, या बी डैश इंटरसेक्शन सी, इसको खोल सकते हो C intersection B dash, C intersection B dash, ठीक है ना। तो इसको आपने सी इंटरसेक्शन बी डैश भी लिख लिया।
ओके दोस्तों, तो ये जो प्रॉपर्टी मैंने लिखाई आपको, ये वाली प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके काम में आती है। और देखिए मैं कभी रटता नहीं हूँ इसको प्रॉपर्टी को, मैं तुरंत वहीं का वहीं बना लेता हूँ। वैसे कई जगह आपको देखेगा कि रटने को मिल जाएगा, तो जैसे आप बोलेंगे A minus B intersection C, A minus B intersection C, तो रटने का तरीका ये होता है कि पहले आप ए माइनस बी बनाइए और माइनस का टैग से ये किसमें बन जाएगा, यूनियन, तो ये हो जाएगा ए माइनस सी। तो A minus B union A minus C, इस तरीके से भी आप इसको रट सकते हैं, अदरवाइज आप इसको जो है प्रूफ कर लेंगे। तो क्योंकि ये प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट है तो मैं एक बार फिर से आपके लिए लिख देता हूँ ये प्रॉपर्टी। प्रॉपर्टी क्या बनेगी, A minus A minus B union C. एक प्रॉपर्टी ये है A minus B union C. तो देखिए क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा ए माइनस बी और यूनियन जो है किसमें पलट जाएगा, इंटरसेक्शन में, और ये बन जाएगा ए माइनस सी। दूसरी प्रॉपर्टी जो है A minus B intersection C, तो ये इसका क्या हो जाएगा, ए माइनस बी और ये पलट जाएगा किसमें, यूनियन में, और ये हो जाएगा ए माइनस सी। ठीक है, इस तरीके से कर सकते हैं आप। यदि आप इसका प्रूफ देखना चाहें तो प्रूफ देख लीजिए, ये है ए और माइनस बी इंटरसेक्शन सी, मतलब ये चीज़ का ना होना, मतलब बी इंटरसेक्शन सी का ना होना, तो ये मैंने बी इंटरसेक्शन सी का बार लगा दिया। अभी क्या हो जाएगा, ए इंटरसेक्शन, अब इसमें डिमॉर्गन्स लॉ लगा दीजिए, तो ये हो गया बी बार और ये हो गया यूनियन और ये हो गया कितना, सी बार। अब आप इसमें डिस्ट्रीब्यूटिव रूल लगा दीजिए, तो ये हो जाएगा A intersection B bar union A intersection C bar. तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा A minus B union A minus C, correct. तो ये जो है A minus B union A minus C हो जाएगा। तो दोस्तों इन तरीक़ों से हम इनको प्रूफ कर सकते हैं। अब छोटे से कुछ और लॉज हैं देखिए, जैसे कि आइडेंटिटी लॉज होते हैं, इन लॉज को मैं क्या बोलते हैं, आइडेंटिटी लॉज। ओके, ये आइडेंटिटी लॉज क्या कहलाते हैं, जैसे कहलाता है A union sorry A intersection U. Okay, ये कितना आएगा, ए आएगा। ए इंटरसेक्शन यू मतलब ए और यूनिवर्सल का कॉमन, तो कितना आएगा, ए आएगा। फिर A union phi, A union phi ये कितना आ जाएगा, ये ए ही आएगा। तो ये दो लॉज याद रखिएगा क्योंकि इसमें हम जिस सेट के साथ ऑपरेशन करते हैं वही आ जाता है, इसको हम बोलते हैं आइडेंटिटी लॉ, ठीक है ना। दूसरा लॉ याद रखिए जिसका नाम है कॉम्प्लीमेंट लॉ। कॉम्प्लीमेंट लॉ तो ये भी एक बेहतर चीज़ है। देखिए क्या है कॉम्प्लीमेंट लॉ। कॉम्प्लीमेंट लॉ ये कहता है कि अगर आप ए का यूनियन करेंगे ए कॉम्प्लीमेंट के साथ तो आपके पास क्या आएगा, यूनिवर्सल सेट, आपके पास आ जाएगा यूनिवर्सल सेट। और अगर आप ए का कॉम्प्ली इंटरसेक्शन करेंगे ए बार के साथ तो क्या आ जाएगा, इसमें फाई आएगा, मतलब Null set आपके पास में आ जाएगा। चलिए एक और लॉ देखिए, एक और लॉ हमारे पास ये है कि A minus B intersection C. यदि इधर से आप जो A minus B intersection C है, मतलब माइनस के ऊपर यदि आप इसको खोलते हैं तो कैसा खुलेगा ये, ये देखिए बन जाएगा ए इंटरसेक्शन सी और माइनस बी इंटरसेक्शन सी, मतलब सी जो है राइट साइड से अटैक कर रहा है। यदि इसके आप प्रूफ की बात करें तो देखिए इसका प्रूफ कैसे हो जाएगा, आप इसको लिख सकते हैं A minus B intersection C को आप कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी से लिख सकते हैं C intersection A minus B. Okay, this implies that C intersection A minus B मतलब ए का होना और बी का ना होना। अब आप डिस्ट्रीब्यूटिव रूल से तोड़ दीजिए तो C intersection A intersection C intersection B dash, तो ये कितना हो गया, ये हो गया सी इंटरसेक्शन ए मतलब ए इंटरसेक्शन सी लिख दो, और इंटरसेक्शन इसे क्या लिख सकते हैं हम, इसे हम लिख सकते हैं <clears throat> इसे हम लिख सकते हैं सी इंटरसेक्शन बी मतलब सी माइनस बी भी इसे लिखा जा सकता है। ठीक है, तो एक इसका तरीका ये भी है। दूसरा तरीका हमने आपको बताया कि यदि आप इसको लिखना चाहें तो A intersection C minus B intersection C, okay, minus B intersection C, ये भी इसको आप लिख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो राइट now यहाँ पे इसका प्रूफ अभी पॉसिबल नहीं है। ओके, इसको डिटेल में अपन बाद में कभी करेंगे, अनदर लेक्चर में टाइम लगेगा। तो अभी के लिए आप इस प्रॉपर्टी को याद कर लीजिए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी आपके लिए बनेगी आगे जा करके। इसको यूज़ करेंगे, क्या है, A minus B intersection C है। तो अगर आप मतलब कि यदि ऑपरेशन लगा रहे हैं इंटरसेक्शन का किसके ऊपर, डिफरेंस के ऊपर, तो ये हो जाएगा A intersection C minus B intersection C. ठीक है, सो दिस इज इम्पॉर्टेंट। चलिए अगला टॉपिक डालिए। अगला टॉपिक है algebraic, algebraic and ordered properties of real number. Okay, तो दोस्तों हम जानते हैं कि रियल नंबर के सेट को हम क्या बोलते हैं, हम कैपिटल आर बोलते हैं। तो अब हम यहाँ पे हम, ए, एक दो प्रॉपर्टीज़ पढ़ने वाले हैं रियल नंबर फैमिली की। एक प्रॉपर्टी है एल्जेब्रिक प्रॉपर्टी और दूसरी है ऑर्डर्ड प्रॉपर्टी। तो चलिए आइए पहले हम स्टार्ट करते हैं एल्जेब्रिक प्रॉपर्टीज़, यानी इस रियल नंबर के सेट की वास्तविक संख्याओं के समुच्चय की एल्जेब्रिक प्रॉपर्टीज़ मतलब बीजगणितीय इसकी विशेषताएँ क्या होती हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पे जो हम प्रॉपर्टी पढ़ने वाले हैं वो हम एल्जेब्रिक प्रॉपर्टीज़ किसके कंटेक्स्ट में पढ़ने वाले हैं, हम एक बाइनरी ऑपरेशन के कंटेक्स्ट में पढ़ने वाले हैं। बाइनरी ऑपरेशन का मतलब समझ लीजिए कि आप एक ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं जिसमें इनपुट भी आपका आर से है और आउटपुट भी किससे है, आर से है। तो यहाँ जो ऑपरेशन आर से आर में डिफाइन होगा, मतलब सेम सेट में होगा, तो जो भी ऑपरेशन आप डिफाइन करोगे इसके दो इनपुट के बीच में, सपोज का एक इनपुट ए है और एक इनपुट बी है, तो जो ऑपरेशन आप डिफाइन करते हो उसको हम बोलते हैं A binary operation B, A binary operation B. तो मान लीजिए यहाँ पे ए, ए और बी में बाइनरी ऑपरेशन लगाने के बाद में आपका आउटपुट सी आता है, तो आपकी कंडीशन क्या रहती है यहाँ पे कि यहाँ पे ए जो होगा वो भी आर का एलिमेंट होगा, जो बी होगा वो भी आर का एलिमेंट होगा, और जो सी बनेगा वो भी किसका एलिमेंट होगा, आर का। मतलब फैमिली वही रहेगी, तो इसको अपन बोलते हैं बाइनरी ऑपरेशन। तो हम क्या लिख रहे थे, हम एल्जेब्रिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात कर रहे थे, तो उसी को हम कंटिन्यू करेंगे। एल्जेब्रिक प्रॉपर्टीज़, एल्जेब्रिक प्रॉपर्टीज़, चलिए एल्जेब्रिक प्रॉपर्टीज़ लिखिए, लिखिए set R, set R, we have a set R, we have a set capital R, okay, with two binary operation, with two binary operation, operations, ठीक है ना। तो कौन-कौन से बाइनरी ऑपरेशन हमारे पास में हम लेकर के यहाँ पे चल रहे हैं। पहला बाइनरी ऑपरेशन है, फर्स्ट है प्लस, ओके, एंड दूसरा बाइनरी ऑपरेशन क्या है, मल्टीप्लाई, जिसको हम डॉट से दिखा रहे हैं यहाँ पे। तो दो बाइनरी ऑपरेशन है और इन दोनों बाइनरी ऑपरेशन में जो हमारा सेट ऑफ रियल नंबर है वो क्या सेटिस्फाई कर रहा है, सेटिस्फाइज। अब देखिए कौन-कौन सी प्रॉपर्टी ये सेटिस्फाई करेगा। तो देखिए सबसे पहली प्रॉपर्टी है क्लोजर प्रॉपर्टी। तो क्लोजर प्रॉपर्टी जिसे संवरक नियम कहते हैं हिंदी में, क्लोजर प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है, ये प्रॉपर्टी कहती है कि मान लीजिए आपके पास एक एलिमेंट ए है जो कि रियल नंबर फैमिली से है, दूसरा एलिमेंट बी है जो कि रियल नंबर फैमिली से है, और अब अगर आप यहाँ पे बाइनरी ऑपरेशन प्लस लगा रहे हैं या मान लीजिए कि ब-, कोई बाइनरी ऑपरेशन आप, अ, प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं, कोई मल्टीप्लाई यूज़ कर रहे हैं दो नंबर के बीच में, तो अगर ये जो अपना एल्जेब्रिक ऑपरेशन जो होगा, एल्जेब्रिक ऑपरेशन कैसा होता है, क्लोजर होता है। कैसा होता है, क्लोजर होता है। It means A plus B, मतलब बाइनरी ऑपरेशन यहाँ पे क्या है, अपने पास में क्या है, बाइनरी ऑपरेशन प्लस है ना, तो प्लस के लिए और मल्टीप्लाई के लिए अपने यहाँ बातें कर रहे हैं। तो ए प्लस बी जो होगा वो भी किसमें होगा, रियल नंबर ही होगा। या ये कह लो ए इंटू बी जो होगा वो भी क्या होगा, रियल नंबर होगा। सेकेंड प्रॉपर्टी की बात करते हैं। सेकेंड प्रॉपर्टी है S O C C A T property. तो S O C A T property कहती है कि अगर आपके पास तीन नंबर है ए बी सी और आर, ए बी सी जो, जो है तीनों रियल नंबर के अंदर हैं, तो ए का binary operation complete plus C के साथ equal to A प्लस होगा बी प्लस सी, मतलब कि यहाँ पर बाइनरी ऑपरेशन की जगह कौन खेल रहा है, प्लस खेल रहा है ना, तो मतलब ए और बी का ज्वाइंट बाइनरी ऑपरेशन उसको सी के साथ एक्स्ट्रा कर दोगे इक्वल टू ए का कंबाइंडली किसके साथ, बी प्लस सी के साथ। तो ये बचपन से भी पढ़ते आ रहे हैं, इसको हम बोलते हैं आ, कौन सी rule, associative rule, associative property. देखिए अगली प्रॉपर्टी है existence of identity element under addition. Okay, तो यहाँ पर हमारे पास जो है एडिशन हम परफॉर्म कर रहे हैं, तो याद रखिएगा जो आइडेंटिटी एलिमेंट होते हैं वो कौन सा एडिशन क्या परफॉर्म कर रहे हो, कौन सा बाइनरी ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हो, उस पर डिपेंड किया करते हैं, वो सभी ऑपरेशन के लिए सेम नहीं होते हैं। तो आपके पास मान लीजिए कोई नंबर, रियल नंबर दिया गया है ए, ओके, सो क्या कंडीशन बनेगी, कंडीशन बनेगी एडिटिव एलिमेंट के लिए कि ए प्लस वो अननोन एडिटिव एलिमेंट जो होगा वो किसके इक्वल होगा, ए के होगा। और क्योंकि ये बाइनरी ऑपरेशन जो होते हैं वो कम्यूटेटिव भी फॉलो करते हैं, एल्जेब्रिक ऑपरेशन कम्यूटेटिव, तो आप इसको लिख सकते हो कि ए प्लस जो एलिमेंट है identity element equal to identity element plus A. तो यहाँ पे मैंने यूज़ कर लिया है A plus identity element equal to A equal to identity element unknown identity element plus A. तो आंसर क्या आएगा, zero. So zero is what, zero is additive identity, ठीक है, तो जीरो है यहाँ पे एडिटिव आइडेंटिटी। देखिए अगली प्रॉपर्टी है existence of additive inverse. Okay, तो रियल नंबर फैमिली के लिए मान लीजिए आपके पास कोई एलिमेंट ए है, तो क्या लिखा मैंने, for all A belongs to R, मतलब हर एक एलिमेंट ए के लिए there should be some element, वहाँ पे कोई एलिमेंट होना चाहिए कि ए में हम ऐड करेंगे तो आंसर कितना आएगा, जीरो, क्योंकि एडिटिव इनवर्स में जीरो आना चाहिए। तो सपोज मैंने यहाँ पे बी मान लिया, so element A plus B equal to zero, so B equal to कितना हो गया, माइनस ए। तो माइनस ए क्या कहलाएगा, किसी एलिमेंट ए के लिए जो माइनस ए बनेगा वो क्या कहलाएगा उसका, वो कहलाएगा उसका एडिटिव इनवर्स, एडिटिव इनवर्स। अब याद रहे कि यहाँ पे अगर ए बिलोंग्स टू आर है तो माइनस ए भी किसमें होगा, आर में बिलोंग्स करेगा, मतलब वो भी रियल नंबर फैमिली का ही एक मेंबर होगा। तो अगली प्रॉपर्टी जो है वो है commutative under addition. Commutative under addition का मतलब तो है कि ये प्रॉपर्टी हमने थोड़े सा पहले भी Discuss कर ली। तो कोई भी रियल एलिमेंट आप दो एलिमेंट ले लीजिए, है ना, ए कॉमा बी जो है बिलोंग्स टू आर हैं अपने पास में, A comma B belongs to R, उनके लिए चेक करिए कि A plus B equal to कितना होता है, बी प्लस ए। तो इस तरीके से ये पांच प्रॉपर्टी हमारा ये सेट जो है सेटिस्फाई कर रहा है, और ऐसा सेट जो इन पांचों प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करे, the set that satisfying all these five properties is called abelian group. तो जो set हमारा इन पांचों प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है उसको हम क्या बोलते हैं, अबेलियन ग्रुप। तो यहाँ पे देखिए जो अपने पास रियल नंबर था, set of real number, set of real number, okay. तो set of real number जो है दिए गए बाइनरी ऑपरेशन के लिए, फॉर ऑपरेशन, कौन सा ऑपरेशन था, एक तो हमने प्लस ले लिया और क्या ले लिया, इनटू, मतलब प्लस ऑपरेशन के लिए और इनटू ऑपरेशन के लिए किसका काम करेगा ये, एज एन अबेलियन ग्रुप। क्यों होगा अबेलियन ग्रुप, क्योंकि ये पांचों की पांचों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर रहा है, ओके, ये पांचों की पांचों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर रहा है। कौन कौन सी प्रॉपर्टी अपन ने देख ली है एक बार बता देते हैं। देखिए सबसे पहली प्रॉपर्टी अपन ने देखी क्लोजर, ओके, सबसे पहली अपन ने प्रॉपर्टी देखी थी क्लोजर। मैं बैक पेजेस में आपको ले चलता हूँ जिससे आपको दिख जाएंगी प्रॉपर्टीज़। देखिए पहली प्रॉपर्टी आपको जो है एल्जेब्रिक प्रॉपर्टी में पहली प्रॉपर्टी आपको दिखाई दी थी क्लोजर। दूसरी प्रॉपर्टी मैंने आपको बताई क्या, एसोसिएटिव, तो यहाँ पे लिखते जाइए। दूसरी प्रॉपर्टी जो सेटिस्फाई करी अपने रियल नंबर सेट ने वो क्या है, एसोसिएटिव, ओके। तीसरी प्रॉपर्टी फिर क्या थी, एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स। तीसरी जो प्रॉपर्टी थी वो थी एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स, ठीक है। तो तीसरी प्रॉपर्टी है एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स। फिर चौथी प्रॉपर्टी कौन सी थी, existence of, existence of additive inverse हो गया। और एक और प्रॉपर्टी थी existence of additive identity, existence of additive identity. तो एक आपने देखा एडिटिव इनवर्स और एडिटिव आइडेंटिटी, और लास्ट आपने देखी कौन सी, कम्यूटेटिव, कम्यूटेटिव। तो ये सारी की सारी जो प्रॉपर्टी हैं ये रियल नंबर ने किस ऑपरेशन के लिए, अ, परफॉर्म करी है, यहाँ पर ये प्रॉपर्टी है जो रियल नंबर में प्लस ऑपरेशन के लिए परफॉर्म करी है, एडिशन के लिए, इसलिए यहाँ पर जो रियल नंबर का फैमिली है वो बन जाएगा अबेलियन ग्रुप। तो अब रियल नंबर जो सेट था वो क्या बन गया, अबेलियन ग्रुप, ओके। तो एक कंसेप्ट यहाँ पे क्या बन रहा है हमारा कि हर ग्रुप एक सेट होता है, every group is a set, every abelian group, group is a set. Her abelian group एक सेट होता है, but every set is not supposed to be a group, ठीक है ना, ठीक है ना। तो यहाँ देखा आपने कि ये क्या बन गया हमारा अबेलियन ग्रुप। तो, अ, यहाँ पे every abelian group is a set, her abelian group एक सेट होता है, but every set is not suppose to be an abelian group, थोड़ा सा यस। तो यहाँ पे ये इसको हम अबेलियन ग्रुप नहीं, हर सेट को नहीं बना सकते हैं, ओनली वही सेट जो इन पाँचों प्रॉपर्टी को फ-, फॉलो कर देंगे, जो सेटिस्फाई कर देंगे, वो अबेलियन में शामिल हो जाएँगे। तो फाइनली हम यहाँ पे आर को हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे आर जो है हमारा रियल नंबर, इन पाँच प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करके क्या बन गया है, अबेलियन ग्रुप, ठीक है ना। पाँच प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रखी है, किस ऑपरेशन के ऊपर, प्लस ऑपरेशन के ऊपर जो है ये अबेलियन ग्रुप बन चुका है। तो एक लाइन आप लोग कॉपी में अपने नोट कर लीजिए। So R is an abelian group under addition, मतलब कौन सा बाइनरी ऑपरेशन लग रहा था, एडिशन ऑपरेशन में जो आर है वो आपका अबेलियन ग्रुप होगा। चलिए तो देखिए आपने अभी तक पाँच प्रॉपर्टी और अबेलियन ग्रुप आपने देख लिया कंडीशन उसकी। अब बात करते हैं छठवीं प्रॉपर्टी की। छठवीं प्रॉपर्टी है यहाँ पे क्लोजर अंडर मल्टीप्लिकेशन। तो जो रियल नंबर होता है वो क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन एप्लीकेशन के लिए क्लोजर हुआ करता है। ओके, फॉर एग्जांपल मतलब ये लिखा for all A comma B belongs to R, अगर दो इनपुट आप ले रहे हैं ए और बी बिलोंग्स टू आर ले रहे हैं, तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा, जो ऑपरेशन यहाँ पे लगा है क्या, प्रोडक्ट ऑपरेशन लगा हुआ है। ओके, यहाँ बाइनरी ऑपरेशन प्रोडक्ट लगा हुआ है, उसमें भी वो भी क्या आएगा, वो एक रियल नंबर आएगा, वो भी, वो भी एक रियल नंबर आएगा। सो क्या लिख सकते हैं, so real number is closed under multiplication, मतलब जो रियल नंबर जो होता है वो क्लोज्ड हुआ करता है किस प्रोसेस के लिए, किस एप्लीकेशन के लिए, मल्टीप्लिकेशन के लिए। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है कि जो जो हम सेट पढ़ने वाले हैं कौन कौन से हैं। नेचुरल नंबर, ये भी हमारे कुछ खास यूज़ का नहीं है क्योंकि इसे हम सीक्वेंस एंड सीरीज में पढ़ेंगे। Natural number is the subset of integers, integers are the subset of rational number, rational number are the subset of real number and real number is the subset of complex number, ठीक है ना। तो हमको यहाँ पर अभी जो हम बात कर रहे हैं वो किसकी हम बात कर रहे हैं, रियल नंबर की हम बात करें कि जो रियल नंबर का सेट होता है वो मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन के लिए क्या होता है, वो क्लोज्ड हुआ करता है। चलिए तो अगली प्रॉपर्टी डिस्कस करते हैं। अगली प्रॉपर्टी है एसोसिएटिविटी। ओके, सो आर जो होता है वो एसोसिएटिव होता है किस ऑपरेशन के लिए, मल्टीप्लिकेशन के लिए। R is associative under multiplication. Example देख लीजिए यहाँ पे, दैट इज मतलब इसकी मीनिंग है A dot B dot C, A dot B दोनों को साथ में लेकर के C equal to A multiply by B into C for every A comma B comma C belongs to R. मतलब हर एक आर के लिए ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होनी चाहिए और होती भी है। प्रोडक्ट ऑपरेशन के लिए जो आर होता है वो कैसा होता है, एसोसिएटिव हुआ करता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करते हैं existence of identity. Existence of identity element कह लो या एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी कह लो, अंडर मल्टीप्लिकेशन।
तो existence of identity under multiplication. तो मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन के लिए हम कहते हैं, जिससे मान लीजिए सपोज हमारे पास A is a element, R का कोई एलिमेंट है, सो ए के साथ हम किसी का मल्टीप्लाई करें तो ए आ जाए, या कम्यूटेटिविटी के हिसाब से देखें तो something multiply into A equal to A, तो ऐसा एलिमेंट क्या होगा, तो क्लियर है हमारे सामने कि भाई रियल नंबर की फैमिली में वो एलिमेंट क्या होगा, one. So one is called unity, okay, one is called unity. One का दूसरा नाम क्या है, यूनिटी कहते हैं, यूनिटी और identity under multiplication operation, okay, मतलब मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन के लिए जो आइडेंटिटी बनती है वो क्या बनती है, वन बनता है, या इसी को यूनिटी बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी डिस्कस करते हैं। अगली प्रॉपर्टी है existence of multiplicative inverse of a non zero element. Okay, so मान लीजिए हमारे पास कोई एलिमेंट है A and A belongs to real number, A belongs to है रियल नंबर, और ए की वैल्यू अगर जीरो के इक्वल नहीं है, okay, so there should be some element जो ए के साथ मल्टीप्लाई करने पर हमें वन देगा। तो आप इसको कैसा लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं A multiply by something equals to one और that is equal to something multiply by A. तो दोनों तरफ से क्या दे रहा है, वन दे रहा है। तो वो एलिमेंट क्या होगा यहाँ पे, वन अपॉन ए। वो एलिमेंट क्या होगा, वन अपॉन ए। तो one upon A is called multiplicative inverse, one upon A is called multiplicative inverse. तो यदि टू का है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स तो क्या बन जाएगा, वन बाई टू, थ्री का कितना बन जाएगा, वन बाई थ्री। ये मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होंगे। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जो होती है जानते ही आप, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी के बारे में किस पर डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे, अंडर मल्टीप्लिकेशन। तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी अंडर मल्टीप्लिकेशन कहेगी कि for every A comma B belongs to R, A dot B equals to B dot A. तो A dot B equals to B dot A. तो आपने देखा कि यहाँ पर भी आ, हमारा जो ऑपरेशन था A dot B, okay, multiplication A dot B, तो मतलब जो बाइनरी ऑपरेशन था हमारे पास, बाइनरी ऑपरेशन हमारे पास क्या था, इक्वल्स टू प्रोडक्ट ऑपरेशन। तो इसके लिए भी हमारे पास हमारे जो सेट ऑफ रियल नंबर है आर ने क्या क्या शो कर दिया, कम्यूटेटिव शो कर दिया, एसोसिएटिव शो कर दिया, क्लोजर लॉ शो कर दिया, ओके, डिस्ट्रीब्यूटिव भी शो कर दिया, existence of identity element, okay, existence of identity element and और क्या था, multiplicative inverse, additive existence of identity element और existence of tense of multiplicative inverse. आपने देखा ना यहाँ पे, तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में आपने क्या देखा, A into B equal to B into A. Associative property में आपने क्या देखा, आपने देखा A into B into C equal to A dot B into C. Closure में आपने क्या देखा कि कोई भी चीज़ आप मल्टीप्लाई करते थे तो प्रोडक्ट जो करते थे ए और बी वो किस में आता था, रियल नंबर में ही आता था, ठीक है ना, ये चीज़ आपने देख ली। देन <clears throat> इसके बाद आपने कौन सी प्रॉपर्टी देखी है, ये है एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी। तो आपने देखा a into one equal to A हो गया। एंड देन इसके बाद है आपके पास एग्जिस्टेंस ऑफ मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो आपने देखा a into one upon A equal to कितना आ गया, वन आ गया। डन। तो हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, so R is an abelian group, R is an abelian group, group under multiplication operation. तो मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन के अंदर ये क्या है, एक ग्रुप कंस्ट्रक्ट कर रहा है। चलिए अगली प्रॉपर्टी डिस्कस करते हैं, प्रॉपर्टी नंबर इलेवेंथ। अगली प्रॉपर्टी है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो देखिए यहाँ पे जो रियल नंबर होता है, यहाँ पे एक साथ दो ऑपरेशन लगते हैं, ओके, मल्टीप्लिकेशन ओवर एडिशन। तो जो रियल नंबर होता है मल्टीप्लिकेशन ओवर एडिशन कह लो या एडिशन ओवर मल्टीप्लिकेशन कह लो, तो addition over multiplication over addition में इसको यहाँ पे लिख लो आप, मल्टीप्लिकेशन ओवर एडिशन, ओके। तो यहाँ पर दो ऑपरेशन लग रहा है, एक मल्टीप्लाई बाइनरी ऑपरेशन लग रहा है और एक एडिशन बाइनरी ऑपरेशन लग रहा है। और यदि आप इसको सॉल्व करते हो तो ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और ये बनाता है ए डॉट बी और ए, ए डॉट सी, जहाँ पे A comma B comma C all belongs to, for all belongs to R, okay, for every A comma B comma C belongs to R, sorry symbol सही कर लीजिएगा, for all every comma A, A comma B belongs to A comma B comma C belongs to R के लिए A dot B plus C equal to A dot B plus A dot C. तो इस तरीके से यहाँ पर जो सेट ऑफ रियल नंबर है वो, ए, प्रोडक्ट रूल के लिए और प्लस रूल के लिए क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव भी है, ओके। तो प्रोडक्ट और प्लस के लिए दो बाइनरी ऑपरेशन यहाँ पे एक साथ लग रहे हैं, उनके ऊपर क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव है। तो यहाँ देखा आपने कि टोटल ग्यारह प्रॉपर्टी यहाँ पे सेटिस्फाई कर दी गई है, किसके द्वारा, आर के द्वारा, ओके, किसके द्वारा, आर के द्वारा। तो ऐसे, ऐसा सेट जो इन ग्यारह प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, फील्ड। क्या बोलते हैं इसको हम, field. So now set R जो है वो क्या बन गया, set R is a field, set R is a field. वो किसमें फील्ड है, किस ऑपरेशन के लिए फील्ड है, under ordinary addition and ordinary multiplication. तो ये दो ऑपरेशन में जो है ये क्या बन जाएगा, हमारा सेट जो है ये फील्ड बन जाएगा, ठीक है।